तो जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Vikas teaching academy में। दोस्तों मैं हूं विकास पाल और इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे डाइट से मतलब सरकारी कॉलेज से deled या बीटीसी करने के फ़ायदे। तो इस वीडियो के माध्यम से हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों अगर आप भी बीटीसी करने वाले हैं, आगामी बीटीसी सत्र की राह देख रहे हैं, तो आपके लिए वीडियो बहुत ही यूज़फुल हो सकता है। अथवा जिन अभ्यर्थियों को नहीं जानकारी है इस संबंध में, वो भी ये वीडियो देख सकते हैं और उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल हो सकता है। तो बात कर लेते हैं कि सरकारी कॉलेज क्या होता है। तो दोस्तों सरकारी कॉलेज को हम कहते हैं डाइट, जिसका फुल फॉर्म होता है district education D I E T, district institute of education and training, DIET, और जिसका हिंदी होता है जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान। तो डाइट से, सरकारी कॉलेज से अगर आप deled करते हैं तो सबसे पहले आपका फ़ायदा होता है, वो होता है हमारी फ़ीस स्ट्रक्चर। मतलब डाइट में जितनी फ़ीस लगती है वो प्राइवेट कॉलेज की अपेक्षा बहुत ही कम होती है और हर एक स्टूडेंट्स लगभग अफोर्ड कर सकता है। बात कर लेते हैं कितनी फ़ीस लगती है। तो सबसे पहले डाइट में अगर एक वर्ष की फ़ीस की बात कर लें तो एक वर्ष की deled की फ़ीस है दस हज़ार दो सौ रुपये। दोस्तों दस हज़ार दो सौ रुपये लगती है प्रथम वर्ष की और वही दस हज़ार दो सौ रुपये लगती है द्वितीय वर्ष की। तो फीस काफ़ी कम है सरकारी कॉलेज डाइट में। और प्राइवेट कॉलेज की अगर बात कर लें तो फीस लगती है प्राइवेट कॉलेज में लगभग इकतालीस हज़ार पहले ईयर में और इकतालीस हज़ार दूसरे ईयर में। तो ये तो हो गई सबसे पहले हमारी फ़ीस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़। दूसरी अगर दोस्तों बात कर लें तो उच्च स्तरीय जो हमारी फैकल्टी होती है जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में, हम जानते हैं कि जो प्राइवेट कॉलेज होते हैं उनमें कोई भी टीचर वेल ट्रेंड नहीं होते हैं, सब ग्रेजुएट बीएड पास टीचर आ जाते हैं विदाउट एनी सिलेक्शन, ऐसे ही जिन्हें हम कह सकते हैं झोला छाप। लेकिन अगर डाइट की अपेक्षा डाइट प्राइवेट कॉलेज की अपेक्षा डाइट की हम बात करें तो दोस्तों डाइट में उच्च स्तरीय हाईली क्वालिफाइड टीचर्स आते हैं जो कि लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित किए जाते हैं। नेट जेआरएफ पीएचडी क्वालिफाई जो कैंडिडेट्स होते हैं वो डाइट प्रवक्ता के लिए उनका चयन होता है। बाकी दोस्तों डाइट के वरिष्ठ प्रवक्ता जो होते हैं वो एक बीएसए रैंक के अधिकारी होते हैं और उनकी जो है उनका जो है लेवल जो होता है वो एक बीएसए का होता है। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि कितने उच्च स्तरीय फैकल्टी होती है एक डाइट में और बच्चे डाइट में deled अभ्यर्थियों को ट्रेंड करने के लिए। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये बहुत ही अच्छा है कि एक उच्च स्तरीय जो है उच्च लेवल की फैकल्टी से आप ट्रेंड हो रहे हैं एक सरकारी कॉलेज में प्राइवेट कॉलेज की अपेक्षा।
तीसरी अगर बात कर लें तो जब आप ट्रेनिंग लेते हैं यहाँ तो दोस्तों डाइट में आपको रेगुलर जाना पड़ता है और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। बात कर लेते हैं जो टीचर जो होते हैं वो बेसिकली इसके लिए कुछ टीचर्स ट्रेंड किए जाते हैं। बेसिकली जैसे अगर हम शिक्षक प्रशिक्षक की बात कर लें तो एक टीचर थे हमारे राजे राकेश यादव, सॉरी राजेश यादव थे, तो वो शिक्षक प्रशिक्षक थे, तो वो इसी के लिए बच्चों को ट्रेंड करते थे। वो उनकी नियुक्ति इसीलिए हुई थी कि आप DELED ट्रेनीज को ट्रेंड करें। तो दोस्तों करके सीखना जो है बहुत कुछ को करिकुलर एक्टिविटीज़ के साथ ये लोग सिखाते हैं, क्योंकि ये हाईली ट्रेंड होते हैं, एस सी आर टी से ट्रेंड होके आते हैं और बच्चों को जो अभ्यर्थी होते हैं DELED उनको बहुत ही अच्छी तरीके से ये ट्रेंड करते हैं। डिफरेंट को करिकुलर एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइज करते हैं, किस तरीके से बच्चे को लुभाया जा सके, किस तरीके से बच्चे को ट्रेंड किया जा सके, ये सब वो ट्रेनिंग में बताते हैं और ट्रेनिंग का उनका हिस्सा भी होता है। दोस्तों माइक्रो टीचिंग की बात कर लें तो ये लोग माइक्रो टीचिंग करना भी सिखाते हैं जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में। अगर प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो दोस्तों प्राइवेट कॉलेज में कुछ नहीं होता है, सप्ते में दो दिन क्लास लगती है, अनट्रेंड टीचर्स आते हैं और जो कुछ नहीं जानते, छोटा पूरा तो जानते हैं बाकी कुछ नहीं जानते, क्योंकि उन्हें कोई ट्रेनिंग नहीं होती, वो बस B A M A pass teacher, क्योंकि मैनेजमेंट होता है तो वो लोकल के टीचर क्या कर लेता है, उन्हें हायर कर लेता है। तो दोस्तों ये सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आप जब डाइट डेली जाएंगे तो वहाँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो जो अभ्यर्थी जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान से DELED बीटीसी किया हुआ हो, पंद्रह सत्रह अठारह बैच का, आप उससे पूछ सकते हैं, अनुभव साझा कर सकते हैं। दोस्तों बहुत कुछ सीखने को मिलता है। विद्यालय जो हमारी डाइट प्रांगण होता है उसमें भी बहुत कुछ सिखाया जाता है कि आप किस तरीके से बच्चे को करके सिखाएँ। तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा है। अगर आप भी DELED करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों अगर आप लोग के लिए चांस है कि आप डाइट में ज़रूर एडमिशन लें अगर आपकी मेरिट अच्छी है तो। तो अगर लास्ट बात कर लें तो अन्य सुविधाएं भी मिलती हैं दोस्तों, जैसे हमारी अगर डाइट सरकारी कॉलेज की बात करें तो एग्ज़ाम फ़ीस बहुत कम लगती है, अन्य फीसें जो हैं जो प्राइवेट कॉलेज में धन उगाही होती है वो नहीं होती है। तो बाकी हॉस्टल की सुविधा भी होती है, किसी किसी डाइट में अगर बच्चा रहना चाहे तो हॉस्टल की भी सुविधा है और कोई भी अवैध वसूली जो है नहीं होती है district institute of institute of education and training में सरकारी कॉलेज में। यही अपेक्षाकृत प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो दोस्तों हर दूसरे तीसरे दिन यहाँ पर पैसे मांगे जाते हैं, अनावश्यक रूप से DELED ट्रेनीज को परेशान किया जाता है कि आप जो है पैसे दीजिए, बिना किसी कारण के, बिना किसी वजूद के वो पैसे मांगे जाते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप प्राइवेट कॉलेज से कर रहे हैं तो आपकी जो है बीटीसी लगभग डेढ़ से दो लाख के बीच बैठती है, जिसका मिनिमम जो है फीस लगभग अस्सी बयासी हज़ार के लमसम है।
और दोस्तों एक और बात, अगर आप रेगुलर जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान से ट्रेनिंग ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं विभिन्न राज्यों में आने वाली जो टेट परीक्षाएं होती हैं उनमें आपको ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। मैं आपको गारंटी के साथ बता रहा हूँ, अगर आपने रेगुलर बीटीसी किया है डाइट से तो आप टेट सी टेट जो होता है वो बहुत ही आसानी से निकाल लेंगे विदाउट एनी एक्सटर्नल कोचिंग के। मैं देखता हूँ कि प्राइवेट कॉलेज के अभ्यर्थी बहुत ही कोचिंग करते हैं, लेकिन डाइट के जो अभ्यर्थी होते हैं वो ज़्यादा कोचिंग नहीं करते हैं और उनका कंसेप्ट पहले से क्लियर होता है, क्योंकि उनको ट्रेनिंग ही इस हिसाब से दी जाती है। उनको ट्रेनिंग ही इस हिसाब से दी जाती है कि आप बतौर सहायक अध्यापक भविष्य में नियुक्त हो तो आप जो है सबसे ऊपर रहें, क्योंकि आपको इस तरीके से ट्रेनिंग दी गई है एक सरकारी कॉलेज में, ज़िले के एकमात्र सरकारी कॉलेज में जो होता है हमारा डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन एंड ट्रेनिंग। दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अगर आपको कोई डाउट है deled admission 2021 से रिलेटेड तो हमारे कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया गया उस पर आप कॉल कर सकते हैं कोई भी अगर आपको समस्या है तो। तो thank you friend, जय हिंद, जय भारत।